Hi guys, welcome to the vlog. So आज मैं व्लॉग थोड़ा लेट शुरू कर रही हूँ, थोड़ा सा बिजी थी मैं घर पे, घर के कामों में, और आज बाबू भी थोड़ा सा वेल फील नहीं कर रहा है, तो आज ये बेड से ही नहीं उठा है। और बाकी ठीक है सब, वैसे ठीक है। आज अमित घर पे हैं थोड़ी देर के लिए, तो वो बच्चों का टेक केयर करेंगे, और मैं जा रही हूँ पार्लर सेल्फ पैम्पर टाइम। तो यार देखो, ये मेरे बाल है, मैं आपको दिखा रही हूँ, ठीक है। मैं जा रही हूँ hair transformation के लिए, तो मैं इस पे कराऊंगी smoothening treatment, अपने बालों में कराऊंगी मैं smoothening treatment. तो अभी आप मेरे बालों की दशा देख रहे हो, ये देखिए, पूरे देखिए, ठीक है। अब मैं आपको अपना hair transformation दिखाऊंगी, normal hair to smoothening hair, ठीक है। तो चल रहे हो मेरे साथ, चलो फिर चलते हैं पार्लर।
दिखाओ अपने बाल। ओहो।
तो गाइस ये है मेरे बाल ट्रीटमेंट से पहले, और अब हम बताएंगे चुटकी। इसके बाद मैं आपको ट्रीटमेंट के बाद दिखाऊंगी अपने बाल, ठीक है। मैं पार्लर पहुंच चुकी हूँ। तो सबसे पहले इन्होंने मेरा हेयर वॉश किया और उसके बाद मेरे बालों में हेयर फिक्सर अप्लाई किया। ये एक काइंड ऑफ डेवलपर होता है जिससे कि जो हमारे बालों का बॉन्ड होता है वो मतलब कि टूट जाए और बाल एक फॉर्म ले लें, जिससे कि हम उन्हें स्ट्रेट फॉर्म में फिर कर पाएँ। तो इसको हमारे बालों में ये लोग लगा के 45 मिनट्स तक छोड़ देते हैं। और सारे प्रोडक्ट बिल्कुल ओरिजिनल यूज़ हुए हैं L'Oréal के प्रोडक्ट्स मैंने यूज़ करवाए हैं अपने बालों में, ठीक है। तो 45 मिनट्स तक इन्होंने डेवलपर लगा के मेरे बालों को छोड़ दिया। उसके बाद हेयर वॉश हुआ।
So guys, it's a very long process.
Hair wash के टाइम मेरे बालों में एक और ट्रीटमेंट दिया गया, उसका नाम मैं आपको आगे बताऊंगी।
अभी इन्होंने it's a very long process. So guys, it's a very long process. अभी इन्होंने मेरे बालों कोई डेवलपर लगाया है जिससे कि जो नेचुरल बाल होते हैं उससे उनका बॉन्ड टूट जाता है और वो बिल्कुल फ्लेक्सिबल हो जाते हैं फॉर smoothening पर्पस।
हेयर वॉश के टाइम एक और ट्रीटमेंट दिया गया, उससे क्या हुआ कि मेरे बालों को एक स्मूथ स्ट्रक्चर मिलेगा और जो नीचे से डैमेज थे ना, जो आप लोगों ने पहले वीडियो में देखा है, उससे उसमें काफ़ी फ़र्क पड़ा। तो मैं आपको अभी दिखाती हूँ इन्होंने क्या प्रोडक्ट यूज़ किया है। तो वॉश के साथ साथ फाइबर फ्लेक्स का एक ट्रीटमेंट है जिसके दो स्टेप होते हैं। तो फर्स्ट स्टेप ये लोग हमें देते हैं डेवलपर जब लगाते हैं उसके साथ, उसके वॉश के साथ देते हैं, और सेकंड स्टेप देते हैं जब सेकंड लोशन लगाते हैं फिक्सर, जब फिक्सर लगाते हैं तो उसके साथ देते हैं। बाल वॉश हो गए हैं, अब ड्राई कर रहे हैं। पहले मेरे बालों को ब्लो ड्रायर करेंगे। ब्लो ड्रायर के बाद जब बाल अच्छे से ड्राई हो जाएंगे तो उसके बाद फिर एक बार और प्रेसिंग होगी। प्रेसिंग मतलब बिल्कुल एक एक बाल अलग करके बिल्कुल उसको Straight करेंगे, जो कि मैंने आपको बताया था। सबसे पहले इन्होंने जो यूज़ किया, तो जो सबसे पहले इन्होंने डेवलपर यूज़ किया था, उसके बाद Straight करके बालों को एक Straight शेप दे देंगे। और इसके बाद फिर मेरे बालों में इन्होंने फिक्सर यूज़ किया। फिक्सर को 20 मिनट, फिर उसके बाद फिक्सर लगाया, बाल ड्राई करके Straight करके फिक्सर लगाया। फिक्सर लगाने के बाद भी 20 मिनट्स तक फिर बालों को रेस्ट दिया ताकि बाल प्रॉपर अपनी शेप पकड़ ले। और उसके बाद फिर वॉश किया और वॉश करने पे मेरे बालों में फाइबर फ्लेक्स का नंबर 2 मतलब सेकंड स्टेप पूरा किया गया, जिससे कि प्रॉपर एक बालों को प्रोटेक्शन शील्ड मिली और मेरे बाल अच्छे से प्रोटेक्ट हो गए। Then again dry, again straight and every procedure followed. But I am very happy कि हाँ, मेरा कुछ लुक चेंज होने जा रहा है और seriously it's change me, it's change my look and I was feeling really very awesome. आप लोग देख सकते हैं बाल बिल्कुल Straight हो गए हैं और ये परमानेंट स्ट्रेटनिंग है दोस्तों। सो आप कहीं पे भी शादी पार्टी या किसी भी जगह जाना हो, बस मुझे अपने बालों में कोम करना है, मुझे कोई प्रेसिंग करने की ज़रूरत नहीं है, कोई स्ट्रेटनिंग करने की ज़रूरत नहीं है, बाल मेरे हो गए हैं स्मूथ। उसके बाद फिर से ड्राई, <laughs> फिर से, मतलब यार बहुत बार वॉश होता है, बहुत बार ड्राई होता है और बहुत बार Straight होता है। बट हाँ, this is 3 hours procedure, 3 घंटे का प्रॉपर प्रोसीजर है, 3 घंटे का प्रॉपर प्रोसीजर है। उसके बाद आपका पूरा लुक चेंज हो जाएगा। और ये हेयर कलर मेरा पहले से है, ये हाइलाइट्स था बट अब ये नीचे आ गया तो आपको ग्लोबल लुक दे रहा होगा, बट ये मेरा पहले। सो फ्रेंड्स, कुछ लोगों को मन में एक वहम रहता है कि smoothening कराने के बाद बाल झड़ते हैं या बाल ख़राब हो जाते हैं, तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। मैं तो काफ़ी सालों से करवा रही हूँ smoothening और मेरे बाल ख़राब ही हैं। मतलब क्या बोलूँ मैं आपको, मेरे बाल ना करा के मुझे ख़राब लगते हैं और करा के मुझे मेरे बाल हेल्दी लगते हैं। और smoothening के साथ साथ आप keratin treatment ले लो या जैसे मैंने फाइबर फ्लेक्स लिया, आप कोई ट्रीटमेंट लो बालों को नरिश करने के लिए, बालों को नरिशमेंट देने के लिए, तो आपके बालों को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। बाकी रेगुलरली इनके लिए एक अलग से शैम्पू आते हैं, आप वो शैम्पू यूज़ करो, आप नॉर्मल शैम्पू मत यूज़ करो, ज़्यादा गर्म पानी से बाल मत धो। देखो, केयर, प्रोटेक्शन सब कुछ आपके हाथ में है। आप अगर किसी को ब्लेम करो कि हाँ मेरा smoothening से मेरे बाल ख़राब हो गए, मेरे बाल झड़ गए, बहुत सी लड़कियों के ये फीडबैक्स होते हैं, तो नहीं, अगर आप केयर करोगे तो सब कुछ बहुत अच्छा रहेगा। बाकी मैं आपको दिखाती हूँ अब अपनी फाइनल लुक। फाइनल लुक मेरी बहुत अच्छी थी, I am very happy.
So guys, this is my final look है और सीरियसली बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत। अब आप खुद ही चेंजेस देख रहे होंगे। ये देखो, आपको मैंने बिफोर भी दिखाए थे अपने बाल और आफ्टर भी दिखा रही हूँ। और अब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कि मेरे हेयर्स कैसे लग रहे हैं। And this is a normal smoothening treatment.
तो फ्रेंड्स मैं घर पे आ गई हूँ। अभी ना मेरे बाल आपको थोड़े पिचकू पिचकू से लगेंगे, जस्ट because क्योंकि अभी ना 2 दिन तक इन्हें ऐसे ही रखना है। बाकी इसकी जो मेन लुक है ना, ये फर्स्ट वॉश के बाद ही आएगी, तो मैं आपको तब भी दिखाऊंगी। बाकी हाँ, मुझे तो बहुत अच्छा अच्छा फील हो रहा है। और घर आते ही बच्चों ने इतना घर फैला रखा है, वो देखो सब पीछे से देख रहे हो मेरे, सारी शैतानियां करके बाबू सो गई है। मुझे अब डिनर बनाना है, डिनर की तैयारी करनी है। कि माया से मिल लो आप, कि माया पढ़ रही है, इसका रूम पूरा मेसी हो रखा है, ये पूरा क्लीन करना है, मुझे खाना बनाना है। Guys please try to understand. मिलती हूँ मैं आप लोगों से कल सुबह नए तरोताजा व्लॉग में, तब तक के लिए बाय <laughs> बाय गाइस। कल मिलते हैं अच्छे फ्रेश व्लॉग में। ओके गाइस, और smoothening कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। Bye bye.